साथियों, आज विश्व के सामने खड़ी सबसे बड़ी चुनौतियों में से एक है climate change. विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में से एक होने के कारण भारत भी इन चिंताओं को कम नहीं आंकता है, उसको लेकर के हम सचेत भी हैं। कुछ दिन पहले ही कोप समिट में भी भारत ने नए कमिटमेंट विश्व के सामने रखे हैं। भारत और दुनिया के ग्लोबल टारगेट्स को अचीव करने के लिए हमें cost effective finance की पर्याप्त उपलब्धता सुनिश्चित करनी होगी। G20 Presidency के दौरान हमारी एक प्रायोरिटी ये भी थी कि ग्लोबल ग्रोथ और स्टेबिलिटी सुनिश्चित करने के लिए सभी सस्टेनेबल फाइनेंस की जरूरत को समझ सकें। इससे ग्रीनर, रेजिलिएंट और इंक्लूसिव सोसाइटीज एंड इकोनॉमीज की दिशा में ट्रांजिशन को बढ़ावा मिलेगा। कुछ एस्टिमेट्स के अनुसार भारत को भी 2070 तक नेट जीरो टारगेट हासिल करने के लिए कम से कम 10 ट्रिलियन डॉलर की जरूरत होगी। इस इन्वेस्टमेंट की एक निश्चित राशि को ग्लोबल सोर्सेज के द्वारा भी फाइनेंस करना होगा। इसलिए हम आईएफएससी को सस्टेनेबल फाइनेंस का भी एक ग्लोबल हब बनाना चाहते हैं। भारत को एक लो कार्बन इकोनॉमी बनाने के लिए जरूरी ग्रीन कैपिटल फ्लो के लिए गिफ्ट आईएफएससी एक एफिशिएंट चैनल है। Green bonds, sustainable bonds, sustainability linked bonds जैसे फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स का विकास होने से पूरी दुनिया की राह और आसान होगी। आप जानते हैं कि भारत ने COP 28 में एक प्रो प्लेनेट इनिशिएटिव के तौर पर ग्लोबल ग्रीन क्रेडिट इनिशिएटिव का ऐलान किया है। मैं चाहूंगा कि यहां मौजूद सभी अनुभवी लोग ग्रीन क्रेडिट के लिए एक मार्केट मैकेनिज्म डेवलप करने पर अपने आइडिया जरूर दें।